पप्पू बेटा और ये दूसरा गप्पू बेटा, आज इन दोनों बच्चों के घर के अंदर, अरे वाह, ये क्या, ये तो डांस करने वाला मेढक आया हुआ है। अभी इसको डांस करवाते हैं घर के ऊपर लेकर चल के। अरे अरे ये क्या, पप्पू बेटा के सर के ऊपर कोई चिड़िया आई हुई है और यहाँ गप्पू बेटा के सर के ऊपर भी कोई चिड़िया आई हुई है। ये तो बत्तख के जैसे लग रही है। अभी इन दोनों को भी यहाँ घर के ऊपर बिठाएँगे। ये दोनों जानवर आए हुए हैं इस वाले डांस देखने के लिए, इस वाले मेढक का डांस देखने के लिए। अरे ये क्या, पप्पू बेटा के घर के सामने, अरे ये क्या, इनके छोटे वाले भाई को दो दो जानवर ने पकड़ के रखा हुआ है। चलो इस छोटे वाले बच्चे की मदद करते हैं। और यहाँ पर कोई छोटा सा एलिफेंट हाथी आया हुआ है। अरे एलिफेंट, तुम दूध क्यों पी ले रहे हो? अरे वाह, ये दूध का डिब्बा तो इस वाले बच्चे का है। अरे हाथी, तुम छोटे हाथी, तुम बहुत अच्छे हो, तुम दूध ना पीना, अभी तुम्हारे लिए कुछ दूसरा लेकर आते हैं। चलो सबसे पहले इस छोटे वाले बच्चे की मदद करेंगे और इन दोनों जानवर को यहाँ से लेकर जाएँगे। अरे वाह, ये कौन आई हुई है? दो दो मधुमक्खी आई हुई हैं इन दोनों जानवर को अपने साथ लेकर जाने के लिए। जाओ मधुमक्खी, तुम इन दोनों जानवर को अपने साथ में लेकर चली जाओ। जाओ, बहुत बढ़िया, इसको अपने ऊपर बिठाओ और यहाँ से उड़कर कहीं दूर आसमान में लेकर चली जाओ। चलो दूसरे वाले मधुमक्खी से मदद लेते हैं और इस वाले मधुमक्खी के ऊपर इस वाले जानवर को ऊपर बिठा देंगे। बहुत बढ़िया, जाओ इसको भी यहाँ से कहीं दूर लेकर चले जाओ। बहुत बढ़िया, ये देखो छोटे वाले बच्चे की मदद हो गई। जाओ तुम अपने मम्मी जी के पास में जाओ, ये देखो तुम्हारी प्यारी सी मम्मी तुम्हारा इंतजार कर रही है। यहाँ बैठो, आराम से बैठो। बहुत बढ़िया, तुम आराम से यहीं बैठे रहना। और यहाँ पप्पू बेटा के सर के ऊपर जो चिड़िया बैठी हुई है, आओ चिड़िया तुम भी यहाँ नीचे बैठो और इस दूसरे वाली चिड़िया तुम भी यहाँ नीचे बैठो। चलो यहाँ से इस वाले डांस करने वाले मेढक को घर के ऊपर लेकर चलते हैं, डांस करवाएँगे। चलो तुम घर के ऊपर चलो और यहाँ आराम से डांस करना। One two three start go. अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये तो कितना अच्छा डांस कर ले रहा है। इसका डांस देखने में देखो बहुत मजा आ रहा है। अरे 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 नीचे ना गिर जाना, तुम यहीं ऊपर ही डांस करना और बहुत अच्छे लग रहे हो तुम डांस करते हुए। चलो इसको रोक देते हैं। अरे रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, तुम आराम से यहाँ बैठे रहो और तुम्हारा डांस देखने के लिए एक चिड़िया आई हुई है। चिड़िया तुम आराम से यहाँ बैठो और चलो दूसरे वाले को भी लेकर चलते हैं। तुम तीनों यहाँ आराम से रुके रहो, ये डांस करेगा और ये दोनों इसको देखने के लिए आए हुए हैं। और यहाँ पप्पू बेटा और ये गप्पू, ये दोनों के पास क्या है? इन दोनों के पास पीने के लिए दूध का डिब्बा आया हुआ है। चलो इसमें से गाय को लेकर आते हैं इसमें दूध देने के लिए। देखो देखो गाय कहाँ गई। अरे वाह, छोटी बड़ी दोनों गाय आई हुई है दूध देने के लिए। चलो चलते रहो गाय, तुम चलते रहो चलते रहो। और एक गाय इस बड़े वाले बेटे के लिए है और ये दूसरी वाली गाय छोटे वाले बच्चे के लिए है। तुम दोनों के लिए दो दो गाय आई हुई है दूध देने के लिए। और यहाँ तुम्हारी प्यारी सी मम्मी जी अपने छोटे वाले बेटे के साथ यहाँ रुकी हुई हैं और इसके पीछे तुम्हारे प्यारे से पिता। तुम तो देखने में बहुत अच्छे लगते हो और तुम्हारी प्यारी सी पत्नी भी अच्छी लग रही है, अपने छोटे वाले बेटे को अपने साथ में ली हुई है। चलो चलते हैं जलपरी रानी के घर।
अरे वाह, ये क्या, यहाँ तो प्यारी सी जलपरी रानी का घर बना हुआ है और इनका घर देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। इनके घर के ऊपर ये दो दो जानवर कौन बैठे हुए हैं? चलो, अरे ये तो बत्तख लग रही है। अरे ये तो आवाज करने वाली बत्तख है। तुम यहीं बैठे रहो बत्तख, आराम से बैठे रहो। और यहाँ पर कोई मछली भी आई हुई है। अरे वाह, ये वाली मछली भी बहुत अच्छी है। मछली तुमको तो पानी में होना चाहिए, तुम यहाँ घर के ऊपर क्या कर रही हो? अरे वाह, ये क्या, अरे अरे यहाँ घर में तो आज पकवान बन रहा है, लेकिन जलपरी रानी की दो छोटी छोटी बेटियां यहाँ बाल्टी में जाकर क्यों बैठी हुई हैं? चलो इन दोनों को बाल्टी से बाहर निकालेंगे और तुम दोनों जाओ यहाँ कुर्सियों के ऊपर बैठो। और ये दूसरी वाली बेटी, जाओ तुम भी कुर्सी के ऊपर बैठो, तुम भी बाल्टी से बाहर निकलो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अब यहाँ दोनों बाल्टियां आराम से रखी हुई हैं और यहाँ तो पकवान बन रहा है। पकवान खाने के लिए नीचे सुपरमैन आए हुए हैं। ये क्या, काले रंग के सुपरमैन, लाल रंग के सुपरमैन और यहाँ नीले रंग के सुपरमैन आए हुए हैं, तीन तीन सुपरमैन। अरे वाह, ये क्या, इन तीनों को सवारी करवाने के लिए एक एक जानवर भी आया हुआ है। चलो ब्लैक वाले सुपरमैन को इस वाले जानवर के ऊपर बिठाएंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया, तुम आराम से बैठो। और ये लाल रंग के स्पाइडरमैन, आओ तुमको एलिफेंट हाथी के ऊपर बिठाएंगे। तुम भी हाथी की सवारी करो, आराम से मजे से करो। और ये क्या, सबसे लास्ट और तीसरे वाले कैप्टन अमेरिका, ये तो लायन की सवारी करेंगे। एक लायन की, एक एलिफेंट की और एक तो टाइगर की सवारी करेंगे। तुम तीनों तो बहुत अच्छे लग रहे हो। अरे ये क्या हो गया, इस छोटी वाली बिल्ली को क्या हो गया? इस वाले बिल्ली को किसी जानवर ने पलट दिया है और इसके पैर को अपने जबड़े में फंसा के रखा हुआ है। चलो इस बिल्ली की मदद करते हैं। अरे ये क्या, काले रंग के सुपरमैन, तुम बाहर चलो, बाहर चलो, बाहर चलो और इस वाले जानवर को बाहर निकाल दो और इस वाले बिल्ली की मदद करो। अरे वाह, बहुत बढ़िया, इसको तुम अपने साथ में लेकर जाओ, इसको तुरंत लेकर चले जाओ। अरे ये क्या बिल्ली, चलो तुमको सीधा कर देते हैं। अरे वाह, ये क्या, ये म्याऊं बिल्ली बहुत अच्छी लगती है। ये आई हुई थी जलपरी रानी के पास में, जलपरी रानी को देखने के लिए। और जलपरी रानी के बगल में दो दो ढोलक बजाने वाले गणेश जी आए हुए हैं। अरे ये क्या, दोनों गणेश जी ढोलक बजाने वाले, तुम्हारे ऊपर ये भालू क्या कर रहा है? चलो यहाँ से भालू को भी भगाते हैं। अरे वाह, ये क्या, मोटे वाले हल्क जी आए हुए हैं भालू को अपने साथ में लेकर जाने के लिए। चलो भालू को इनके ऊपर बिठा देंगे। जाओ मोटे वाले, तुम इसको यहाँ से लेकर चले जाओ। जाओ हल्क जी, तुम तुरंत इसको यहाँ से लेकर जाओ। बहुत बढ़िया, ये देखो दोनों गणेश जी की मदद हो गई ढोलक बजाने वाले। तुम दोनों बजाते रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अरे रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, आराम से बजाओ। ये देखो यहाँ तो पीछे तो दो दो कुर्सियां रखी हुई है। जाओ तुम कुर्सियों के ऊपर बैठो, तुम इस वाले कुर्सी के ऊपर और तुम दूसरे वाले कुर्सी के ऊपर बैठो। बहुत बढ़िया, आराम से बैठे रहो। अरे वाह, ये क्या, ये दोनों तो बहुत अच्छा ढोलक बजा लेते हैं। अरे रुक जाओ, रुक जाओ भाई, रुक जाओ, चलो चलते हैं। यहाँ बगल में किसका घर बना हुआ है?
अरे ये क्या, यहाँ तो खरगोश आया हुआ है और खरगोश के ऊपर ये पतलू जी क्या कर रहे हैं? अरे ये क्या, आज तो यहाँ मोटू और पतलू दोनों लोग आए हुए हैं और दोनों लोग खरगोश को अपने साथ में लेकर आए हुए हैं। मोटू इस वाले खरगोश के ऊपर बैठा हुआ है और पतलू दूसरे वाले खरगोश के ऊपर बैठा हुआ है। अरे वाह, ये क्या, इनके पास तो मैंगो बड़ा सा आम आया हुआ है। ये पतलू के पास बड़ा सा आम और ये मोटू के पास क्या आया हुआ है? अरे वाह, ये क्या, यहाँ तो पीने वाला माजा आया हुआ है। अरे वाह, ये क्या, चलो माजा को मोटू को पिला देंगे। ये लो मोटू, आराम से तुम पी लो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। मोटू के पास पीने के लिए माजा और पतलू के पास खाने के लिए मैंगो बड़ा वाला आम। और यहाँ अरे अरे ये क्या, ये कौन सा जानवर आ गया? और इस वाले जानवर ने किसी छोटे पंछी को अपने जबड़े में फंसा के रखा हुआ था। ये छोटा पंछी आया हुआ था यहाँ पानी पीने के लिए। चलो इस छोटे पंछी की मदद करते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया, तुम आराम से यहाँ पानी पी लो। चलो इसको यहाँ से कहीं दूर लेकर जाएँगे। जाओ भाई, तुम दूर जाओ, तुम जंगली जानवर हो, चले जाओ चले जाओ। बहुत बढ़िया, अब ये छोटा पंछी यहाँ आराम से पानी पी लेगा। आज की कहानी देखने में बहुत मजा आ रहा है। यहाँ मोटू और पतलू आए हुए हैं। एक के पास माजा है, मोटू के पास माजा, और पतलू के पास खाने के लिए मैंगो बड़ा सा आम आया है। और ये दोनों लोग एक खरगोश के ऊपर आकर बैठे हुए हैं। यहाँ छोटा सा पंछी आया हुआ है इस वाले नल के पास पानी पीने के लिए। आज इसको किसी जानवर ने अपने जबड़े में फंसा के रखा हुआ था, उसको यहाँ से भगा दिया गया। अब इस जानवर की मदद हो गई, अब इस छोटे पंछी की मदद हो गई। अब तुम आराम से पानी पी लो। और यहाँ मोटू और पतलू के बगल में दो दो ढोलक बजाने वाले गणेश जी आए हुए हैं। बहुत अच्छा ढोलक बजा लेते हैं, बहुत बढ़िया बजा लेते हैं। ये दोनों लोग आए हुए हैं जलपरी रानी के बगल में ढोलक बजाने के लिए। आज इन दोनों ढोलक बजाने के ऊपर एक भालू आकर बैठा हुआ था, उसको मोटे वाले हल्क जी लेकर चले गए। और यहाँ प्यारी सी जलपरी रानी की कितनी बेटियां, एक दो तीन तीन, ये दो छोटी छोटी आज इन दोनों बाल्टियों के अंदर जाकर बैठी हुई थी। और यहाँ पर तो पकवान बन रहा है, स्वादिष्ट स्वादिष्ट पकवान। और जलपरी रानी के घर के ऊपर, अरे वाह ये क्या, ये तो बहुत बढ़िया आवाज कर लेता है, तुम यहीं बैठे रहो। और यहाँ प्यारी सी, अरे वाह ये क्या, ये तो मछली लग रही है, तुम दोनों लोग यहाँ बैठे रहो। और यहाँ पकवान खाने के लिए आज तीन तीन लोग आए हुए थे, एक इस वाले जानवर के ऊपर और एक हाथी के ऊपर और एक काले रंग के सुपरमैन आए हुए थे। इस वाले सुपरमैन ने इस वाले म्याऊ बिल्ली की मदद की। इस वाले बिल्ली का आज चारों पैर ऊपर हो गया था और इनके ऊपर कोई जंगली जानवर आ गया था, तभी इस वाले बिल्ली की मदद की गई और इसको सीधा किया गया। और यहाँ पर ये दोनों कौन है? ये दोनों इस दोनों बच्चों की प्यारी सी मम्मी जी और इनके पीछे प्यारे से पिताजी यहाँ आए हुए हैं। आज इस वाले छोटे से बच्चे को दो दो जानवर पकड़ के रखे हुए थे, तभी इन दोनों जानवर की दो दो मधुमक्खी आकर मदद की और इनका छोटा सा बच्चा यहाँ इनके मम्मी जी के पास में चला गया। अब ये दोनों बच्चे बहुत आराम से यहाँ बैठे हुए हैं, पप्पू बेटा और गप्पू बेटा। इन दोनों के पास पीने के लिए दूध का डिब्बा आया हुआ है और दूध देने के लिए दो छोटी गाय, एक छोटी वाली और एक बड़ी वाली गाय आई हुई है। और यहाँ बगल में छोटा सा एलिफेंट आया हुआ है, ये भी बहुत अच्छा है, छोटा सा एलिफेंट। ये एलिफेंट इन दोनों बच्चों की बहुत मदद करता है।
और घर के ऊपर यहाँ पर अरे वाह, डांस करने वाले मेढक आए हुए हैं। डांस करने वाला मेढक और यहाँ दो दो लोग आए हुए हैं डांस को देखने के लिए, इस वाले मेढक का डांस देखने के लिए। चलो इसको एक बार और डांस करवा देते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा डांस कर लेता है। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, चलो यहाँ घर के नीचे चलते हैं। आज की कहानी देखने में तो बहुत मजा आया। अगर आप सभी को आज की कहानी पसंद आई हो तो इस वाले कहानी को लाइक करेगा। मिलते हैं किसी दूसरी अच्छी सी कहानी में। बाय।